हेलो लिसनर्स, आज के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे Blend tool को पाथ पर अलाइन हम कैसे कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास एक ये Blend tool का एक डायग्राम है, हमने इसको अलाइन करना अपने पाथ के ऊपर। यहाँ से हम सिलेक्ट करते हैं टूल बॉक्स से स्पाइरल। जैसे हम इसके ऊपर ड्रॉ करेंगे, हमने इसको ड्रॉ किया। ड्रॉ करने के बाद अब हम चाहते हैं कि ये जो हमारा जो Blend tool की जो हमारे हमने क्रिएट किया हुआ ये हम इस स्पाइरल ऑब्जेक्ट के ऊपर शो करना चाहते हैं। मीन्स हमने इसको इस पाथ के ऊपर लेके आना। यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको हम सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट मेनू में आएंगे। यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे ब्लेंड। जैसे ही हम ब्लेंड के ऊपर सेलेक्ट करेंगे, हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद हम ऑब्जेक्ट में जाएंगे, यहाँ से हम ब्लेंड के ऊपर करेंगे और यहाँ से हम करेंगे रिप्लेस स्पाइरल। हम क्या करेंगे, इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ऑब्जेक्ट मेनू में जाके ब्लेंड में जाके आप यहाँ पे क्या करोगे, रिप्लेस स्पाइनल। जैसे ही आप इसको रिप्लेस स्पाइनल में आप देखोगे, अब आप इसको देख सकते हो कि हमने जो है इसको इसमें क्रिएट कर लिया है। अब इसको डिसलेक्ट करके भी देख सकते हैं कि जो भी हमने ब्लेंड में जो क्रिएट किया हुआ था डायग्राम, वो हमारे यहाँ पर इसमें शो हो गया है। यहाँ से हम डिसलेक्ट करके इसको देख सकते हैं। मीन्स that कि आपके पास जो भी आपने Blend tool में जो भी आपने कुछ बनाया होएगा या कुछ क्रिएट किया होएगा, उसको आप अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर भी ड्रॉ कर सकते हो। मीन्स ये आप देख सकते हैं आपके सामने ऑब्जेक्ट एग्जांपल जो है, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट में जाएंगे, ब्लेंड पे क्लिक करके आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे रिप्लेस स्पाइन। ये बात का आप ध्यान रखिएगा, यहाँ से आपको क्या सिलेक्ट करना पड़ेगा, रिप्लेस स्पाइन को आपको यहाँ से सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो आज के ट्यूटोरियल में हमने Blend tool के पाथ पर अलाइन करना सीखा कि हमारे पास कोई भी डायग्राम हो हम उसको कैसे अलाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम इसको यहाँ से Z कंट्रोल Z करते हैं और यहाँ से हम एक और ऑप्शन लेते हैं। फॉर एग्जांपल हम लेते हैं स्टार। हम इसको यहाँ पे स्टार को सिलेक्शन टूल से सिलेक्ट करेंगे और हम इसको यहाँ पर थोड़ा सा रोटेट कर लेते हैं। रोटेट करने के बाद जैसे आप इसको रोटेट कर लोगे, आप इसके साइज को थोड़ा सा इंक्रीज कर लीजिए और यहाँ से आप इसका फिल कलर जो है वो नन कर दीजिए। नन करने के बाद अब आप क्या करेंगे, यहाँ से नन कर दिया है और आप इसको सिलेक्शन टूल से आप दोनों ऑब्जेक्ट्स को आप सिलेक्ट करोगे। जैसे आपने दोनों ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट कर लिया, ऑब्जेक्ट में जाएंगे, यहाँ से आप सिलेक्ट करोगे ब्लेंड और यहाँ से आप करोगे रिप्लेस स्पाइन। जैसे आपने रिप्लेस स्पाइन पे किया, ये आप देख सकते हैं आपको ये आपकी जो डायग्राम है उसमें शो कर दिया, ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने Blend टूल को किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप उसके पाथ को अलाइन कर सकते हो। तो आज के ट्यूटोरियल में हमने Blend टूल को पाथ पर अलाइन करना सीखा कि हम ब्लेंड, Blend टूल को हम अपने पाथ पर कैसे अलाइन करते हैं। Thank you.